नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 2 फरवरी 2024 दिन शुक्रवार, माघ मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, सप्तमी तिथि रहेगी शाम को चार बजकर दो मिनट तक, फिर अष्टमी तिथि शुरू हो जाएगी। स्वाति नक्षत्र है, चंद्रमा तुला राशि में गोचर कर रहे हैं, भगवान सूर्य मकर राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण कार्य है अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर तेरह मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशा शूल है पश्चिम दिशा, तो पश्चिम दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। कार्यक्षेत्र में परेशानियां दूर होंगी, रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा, लोगों से उलझने से बचें, सेहत पर ध्यान देने का समय है, नेगेटिव विचारों को मन में हावी ना होने दें, व्यापार में स्थिति मजबूत होगी। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृष राशि, किसी से मतभेद हो सकता है, कोर्ट केस में सफलता मिलेगी, छात्रों को प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी, खर्चों को कंट्रोल करना होगा, दूसरों के भरोसे कोई काम ना छोड़ें, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को चीनी का दान करें। मिथुन राशि, करियर के क्षेत्र में स्थिति अनुकूल रहेगी, आपकी नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी, हर फैसला सोच समझकर करना होगा, आपका सम्मान और बढ़ेगा, वाणी में विनम्रता रखना होगा, व्यापार में तेजी से काम करने का दिन है। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग भूरा। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। कर्क राशि, परिवार से संबंधित परेशानी दूर होगी, मानसिक उलझनें सुलझेंगी, मित्रों से सहयोग मिलेगा, रुके हुए कार्य पूरे होंगे, खान पान का ख्याल रखना होगा, व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें।
सिंह राशि, आपका पराक्रम बढ़ेगा, जीवन में सुख सुविधाएं भी बढ़ेंगी। रोग परेशान कर सकते हैं, सावधान रहें। रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है। लंबी दूरी की यात्रा ना करें। व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। कन्या राशि, प्रॉपर्टी से जुड़े काम बनेंगे। वाणी का प्रयोग सोच समझकर करना होगा। नेगेटिव विचारों से बचें। कहीं से अच्छी खबर मिलेगी। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है अनुष्का वर्मा का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 21 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे, सुबह पाँच बजकर पचपन मिनट, समस्तीपुर बिहार का जन्म है। इनका सवाल ये है कि ये इंजीनियरिंग के क्षेत्र से जुड़े हुए काम करते हैं, उसमें अच्छा प्रोजेक्ट कब मिलेगा और शादी कब होगी। अनुष्का जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। आपकी कर्क लग्न की कुंडली है और मिथुन राशि है। आपका जन्म मृगशिरा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बृहस्पति की महादशा चल रही है जो जनवरी 2019 से शुरू हुई है और जनवरी 2035 तक चलेगी और बृहस्पति की महादशा में बुध की अंतर्दशा सितंबर 2023 से दिसंबर 2025 तक चलेगी। आपकी कुंडली के हिसाब से अच्छा प्रोजेक्ट, आपको बढ़िया प्रोजेक्ट मिलेगा जिसमें अच्छा फ़ायदा हो नवंबर 2026 से। नवंबर 2026 से जुलाई 2029 के बीच में करियर में अच्छी ग्रोथ होगी। उसी दौरान अच्छे प्रोजेक्ट भी मिलेंगे, अच्छा काम भी होगा, प्रमोशन भी होगा, धन भी आएगा। तो नवंबर 2026 से जुलाई 2029 तक का समय करियर के लिहाज से आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। उस समय आपकी इनकम अच्छी बढ़ेगी। शादी कब होगी, दूसरा आपका सवाल है। तो देखिए, आपकी कुंडली के हिसाब से शादी का समय शुरू हो जाएगा इसी साल आ, मार्च 2024 से। मार्च 2024 से लेकर के दिसंबर 2025 तक मैरिज का योग है। इसमें आपकी मैरिज हो सकती है। तो उसके लिए आपको प्रयास करना शुरू करना होगा। जो अच्छे रिश्ते आ रहे हैं उनमें से आप सेलेक्ट करना शुरू करें तो मैरिज हो जाएगी। उपाय क्या करें जिससे शादी हो जाए? पहला उपाय, हर शनिवार के दिन कम से कम आठ गरीबों को खाने पीने की चीज़ें दान करें और शनिवार के दिन सुंदर कांड का पाठ करें। हनुमान जी को लाल फल या लाल मिठाई का भोग भी लगाएं और उस प्रसाद को भी गरीबों को बांटें जब आप शनिवार को भोजन दान करेंगे। ये उपाय शनिवार का है। दूसरा उपाय, प्रतिदिन भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाइए और पीले रंग का तिलक लगाएं, पीले रंग का पुष्प चढ़ाएं और भोलेनाथ से प्रार्थना करें कि विवाह में जो बाधाएं आ रही हैं उनको दूर करें। ये दो उपाय करेंगे। और एक पुखराज रत्न, सवा ग्यारह रत्ती का पुखराज बृहस्पतिवार के दिन सोने की अंगूठी में इंडेक्स फिंगर में धारण कर लें। ये उपाय करिए, करियर भी अच्छा होगा और शादी भी हो जाएगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल और सवाल कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, वहाँ से उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। तुला राशि, भाग्य का साथ मिलेगा, करियर के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, अपने काम पर ध्यान देना होगा, रिश्तेदारों के साथ मिलकर कोई काम ना करें, अपनी सेहत पर ध्यान देना होगा, व्यापार में विस्तार की योजना बनेगी। जरूरी टिप, गुस्से से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि, अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा, कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी, रुके हुए काम बनेंगे, लंबी दूरी की यात्रा से बचें। शिक्षा के क्षेत्र में लाभ होगा, व्यापार से जुड़े काम बनेंगे। जरूरी टिप, सेहत का ख्याल रखें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। धनु राशि, धन लाभ का योग है, मित मन की चिंता दूर होगी, मित्रों की मदद से काम बनेंगे, जल्दबाजी से बचें। विदेश यात्रा का योग है, व्यापार से जुड़े काम बनेंगे। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें। मकर राशि, कार्यक्षेत्र में ध्यान देना होगा, आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी, धन की स्थिति में सुधार होगा, कटुवाणी का प्रयोग ना करें, अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा, व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग सफेद। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें।
कुंभ राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। अचानक कोई अच्छी खबर प्राप्त होगी। आपका सम्मान बढ़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। धन कमाने के नए रास्ते तलाशने का समय है। व्यापार में स्थिति अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, धैर्य से काम करें। शुभ रंग भूरा। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मीन राशि, हर काम सावधानी से करने का दिन है। लोगों से उलझने से बचना होगा। करियर से संबंधित फैसले जल्दबाजी में ना करें। नए लोगों से मुलाकात होगी। सेहत का ख्याल रखना होगा। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला पूरा साल बहुत अच्छा बीते। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।